Hello everyone, welcome back to my YouTube channel travelling mashups. मैं आपका दोस्त हिरेन कनवाड़िया और आज एक बिल्कुल नया लेटेस्ट सा टॉपिक लेकर आया हूँ। जो टॉपिक आज हमारा होने वाला काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है और उसके ऊपर काफ़ी क्वेरीज आ रही है, काफ़ी वीडियोस बन चुकी है अब तक। तो टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपको अपने बारे में बता देता हूँ। मैं आज काफ़ी टाइम बाद में मैं आज दोबारा से वीडियो मैंने बनाई है और आप सभी के लिए वीडियोस बनाई है। और जो टॉपिक है आज का हमारा, आपको थंबनेल से तो पता लग ही गया होगा कि क्या टॉपिक होने वाला है। हाँ जी, चलो बात कर लेते हैं टॉपिक की, वो है newzealand का वीज़ा। तो newzealand का वीज़ा इस वक्त काफ़ी हाइप में चल रहा है। हाइप का मतलब जैसे कि आप सब समझते ही है कि इतना सक्सेस रेशियो उसका आ रहा है newzealand visa का, और अगर आप newzealand visa अप्लाई करते हो तो आपका श्योर शॉट 101% आपका लगेगा, जैसे एक टाइम पर साउथ कोरिया का वीज़ा मिल रहा था। और ये टाइम उन लोगों के लिए अच्छा है जो किसी का अगर रिजेक्शन हो रखा हो newzealand visa के अंदर, तो उनको भी टाइम अच्छा है कि वो भी अप्लाई कर ले। और और भी कोई वीज़ा जिनके एक्सपायर हो रखे हो, जिनके रिजेक्शन हो रखे हो, जैसे साउथ कोरिया का रिजेक्शन है, शेंगन रिजेक्शन है, यूके रिजेक्शन है, तो उनको ईजीली newzealand visa प्रोवाइड करा रही है। और इसके अंदर जब आप newzealand का वीज़ा लोगे तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, घर बैठे आपको ये वीज़ा मिलेगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन है और आपको जो ही मेन डॉक्यूमेंट जो लगते हैं इसके अंदर वो वो मैं आपको पूरा डिटेल के अंदर इस वीडियो के अंदर बता दूंगा कि क्या क्या आपके डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, क्या क्या इसकी फ़ीस होगी। और ये सारी चीज़ें आप जब अप्लाई करोगे तो आपका बहुत चीज़ आपको ध्यान से अप्लाई करना है। और एप्लीकेशन फॉर्म जब फिल करोगे तो आप देख लेना, और भी वीडियोस बनी हुई एप्लीकेशन फॉर्म आपको कैसे फिल करना है कैसे नहीं करना है। तो step by step इस वीडियो में आज यही डिस्कस करेंगे कि newzealand visa के लिए आपको क्या क्या चाहिए, कि newzealand visa के डॉक्यूमेंट्स में आपको क्या क्या नीड है। सबसे पहले आपको आपका पासपोर्ट चाहिए six month of the validity, साथ में आपकी photo thirty five into forty five M M background के साथ में, जिसके अंदर 80% फेस विजिबल हो। ये हो गई पासपोर्ट और आपकी फ़ोटो की बात। इसके अंदर आपको साथ में चाहिए बैंक स्टेटमेंट सिक्स मंथ्स की, प्लस आपका तीन साल का आईटीआर। ये सारी की सारी जो रिक्वायरमेंट्स होती है ये मोस्टली जितने बाकी अदर वीज़ाज होते हैं सबकी सेम ही होती है। तो ये सब तो आप हमेशा अपने पास में हैंडी रखा करो कि अगर आपको newzealand का वीज़ा चाहिए या तो आपको शेंगन का वीज़ा चाहिए, तो ये सारे जो डॉक्यूमेंट्स आपकी बेसिक रिक्वायरमेंट्स है। एम्प्लॉयर डिटेल्स जैसे हो गई, अगर आपके पास में आप काम कर रहे हो किसी कंपनी में तो उधर से लीव एनओसी चाहिए, पे स्लिप्स चाहिए तीन महीने की, और एक आपका ज्वाइनिंग लेटर होता है वो भी चाहिए होता है। और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो कईयों के पास में जे फॉर्म है, ठीक है, एमएसएमई है, तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर रिक्वायर्ड होती हैं अगर आपका एम्प्लॉयमेंट स्टेटस प्रूव करने के लिए। तो ये बात हो गई हमारी एम्प्लॉयमेंट से लेके। अब कर लेते हैं कि लोग फ़्लाइट टिकट्स, होटल्स, तो ये सारी चीज़ें भी मैंडेटरी होती है, बट ऐसे कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको कंफर्म्ड फ़्लाइट टिकट्स लगानी है। फ़्लाइट टिकट्स आप नॉर्मल डमी वाली भी लगा सकते हो। अगर आपको फ़्लाइट टिकट्स कंफर्म आपको दिखाने तो इसके अंदर कोई ऐसा मैंडेटरी नहीं है कि वो आपको वीज़ा नहीं देंगे। वीज़ा डिपेंड करता है आपकी स्टेबिलिटी के ऊपर कि आपका पर्पस क्या है वहाँ घूमने का। तो ये छोटी छोटी जो डॉक्यूमेंट्स के अंदर है ये आप हमेशा रेडी करके रखो। ट्रैवल इंश्योरेंस इसके अंदर अभी फ़िलहाल ऐसा मैंडेटरी नहीं है new zealand के अंदर। अगर आप शेंगन लेते हो तो उसके अंदर ट्रैवल इंश्योरेंस मैंडेटरी है। ये हो गया है आपका डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात। अब आपको अप्लाई कैसे करना है और फीस कितनी होगी। अप्लाई करने के लिए आपको एक रियलमी करके एक अकाउंट बनाना है new zealand के, आप सर्च कर लेना या तो डिस्क्रिप्शन में नीचे देख लेना, लिंक मैं प्रोवाइड करा दूंगा। और ये आप ध्यान रखिए वो उस लिंक के आजकल डुप्लीकेट्स भी बहुत बन चुके हैं, तो अप्लाई करने से पहले एक बार वेरीफाई कर लेना लिंक को कि कि मैं सही new zealand की जो गवर्नमेंट की साइट है, इमिग्रेशन की साइट है, उसी के ऊपर ही क्लिक करके ये लिंक मेरे को वहीं डायरेक्ट कर रहा है क्या। हालांकि इसके अंदर मैं जो ओरिजिनल लिंक है वही वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगा। और एक सैम्पल आपको आइटनरी और कवर लेटर भी आपको तैयार करना होगा। अगर आप सैम्पल आइटनरी और कवर लेटर तैयार करके रखेंगे तो एक वैल्यू ऐड करता है आपके वीज़ा के लिए कि आपका डे वाइज डे आपका क्या हिसाब किताब वहाँ पे रहेगा घूमने का, कि आप किस दिन कहाँ ट्रैवल करोगे, कौन से सिटी ट्रैवल करोगे, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट क्या होगा, आप कहाँ स्टे करोगे। ये सारे एक डिटेल्ड आइटनरी आप बना के उसके अंदर आप वीज़ा में एप्लीकेशन के अंदर डाल सकते हो। बट एक चीज़ और, इसके अंदर जब आप अप्लाई करोगे तो आपको एक अकाउंट बनाना पड़ेगा रियलमी के ऊपर। अकाउंट बनाने के बाद में आपको उसके अंदर एक एप्लीकेशन फॉर्म आएगा, वो आपको डिजिटली फिल करना है। एप्लीकेशन फॉर्म डिजिटली फिल करने के बाद में उसके अंदर डॉक्यूमेंट्स आपको वन बाय वन अपलोड करने हैं, जैसे कि आपका आईटीआर हो गया, बैंक स्टेटमेंट हो गया, आपका स्कैंड पासपोर्ट। और पासपोर्ट के ऊपर ये दिखा देते हैं कि कभी कभार वो पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए आपको बुला सकते हैं, ठीक है। जब वो आपको पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए आपको बुलाएंगे तो आपको वीएफएस में सबमिट करना पड़ेगा, तो उसकी एक नॉमिनल सी फीस होती है हज़ार बारह सौ रुपये। वो भी इन सच केसेस अगर आपने ढंग से स्कैंड कॉपी नहीं लगाई तो आपके पास में कॉल आ सकती है, पासपोर्ट वो सॉरी new zealand visa officers के थ्रू मेल आ जाएगी कि प्लीज़ सबमिट योर पासपोर्ट, ताकि उनको वेरीफाई करना होता है। वैसे तो इसके चांसेस बहुत कम होते हैं, तो इससे बचने के लिए जो आपका पासपोर्ट है उसकी एक अच्छे से स्कैन इमेज लेके अपलोड करें। बाकी रेस्ट आपने जितनी भी आपकी ट्रैवल हिस्ट्री है वो सारे पेजेस आपको स्कैन करके अपलोड करने पड़ेंगे। ये सब होने के बाद में आपको एक एक one by one document upload करना है और उसके अंदर मेंशन भी करना है जो आपके पास में वैलिड वीज़ा हो उस टाइम पर। अगर सपोज़ कि आपके पास में सिंगापुर का वीज़ा है वैलिड, तो आप उसके अंदर मेंशन कर दो कि मेरे पास में अभी वैलिड वीज़ा अभी है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप अपलोड कर दोगे और उसके बाद में आपसे फ़ीस मांगेगा। अगर आप एक सिंगल एप्लीकेंट हो तो आपके पास में फ़ीस आएगी 211 newzealand डॉलर्स, ये अप्रॉक्सीमेटली आपकी हो जाएगी 12,000 समथिंग इंडियन इंडियन के अंदर। और आपके साथ में आपके डिपेंडेंट है, डिपेंडेंट इन सच कि आपके स्पाउस भी है, साथ में बच्चा भी है, तो उनकी फ़ीस लगेगी 35 newzealand डॉलर। कि मेन एप्लीकेंट हो गया उनकी 211, ठीक है, उनके साथ में डिपेंडेंट है उनकी 35 newzealand डॉलर और साथ में एक और डिपेंडेंट है तो उनकी भी 35 newzealand डॉलर। तो अगर आप तीन डिपेंडेंट है और सॉरी एक एप्लीकेंट है और दो डिपेंडेंट है तो आपके अप्रॉक्सीमेटली सोलह हज़ार रुपये कुछ समथिंग ऐसी फ़ीस लगेगी। तो ये चीज़ आप ध्यान में ज़रूर रखना, क्योंकि आज के टाइम पर एजेंट्स काफ़ी चार्ज कर रहे हैं इस चीज़ को लेके कि एक एप्लीकेंट है उनका भी डिपेंडेंट है तो दोनों से वो चार्ज कर रहे हैं कितनी फ़ीस, 211 और 211। और लोगों को बोला जा रहा है कि 211 तो आपकी एम्बेसी फ़ीस है, लेकिन ऐसा कि नहीं है कि 211 मेन एप्लीकेंट की फ़ीस है और उसके साथ में 35 उनके डिपेंडेंट की। अगर हस्बैंड वाइफ का वीज़ा लग रहा है तो 211 प्लस 35, तो आप एडअप करके कर लो कि इतनी newzealand डॉलर आपकी फ़ीस लगेगी। ये हो गया फ़ीस का। और अब बात कर लेते हैं टाइम ऑफ प्रोसेसिंग। प्रोसेसिंग के अंदर 15 डेज़ मिनिमम तो रिक्वायरमेंट है ही है, जो एम्बेसी के यहाँ से जो रिटर्न के अंदर जो रहता है कि 15 डेज़ के अंदर आपका वीज़ा आ जाएगा। बट एज ऑफ नाउ हमने देखा गया कि लोगों के तीन तीन चार चार दिन के अंदर भी वीज़ाज आ रहे हैं। तो वीज़ा रेशियो काफ़ी अच्छा है newzealand का। newzealand जा सकते हो, newzealand काफ़ी एक सुंदर जगह है, एक काइंड ऑफ वहाँ पे माउंटेन्स है, स्विट्ज़रलैंड काइंड ऑफ माउंटेन्स, आपको सीनिक व्यू दिखेगा वहाँ पर जाइए और काफ़ी वीज़ा होल्ड करता है। और इस वीज़ा की वैलिडिटी के बारे में बात कर लेते हैं। ये आपको एक साल का वीज़ा मिलेगा with multiple entries. Multiple entries के अंदर आप एक बारी में छः महीने तक आप उधर स्टे कर सकते हो, ठीक है। एक साल का वीज़ा है, मल्टीपल एंट्रीज, आप कितनी बार भी आ जा सकते हो, लेकिन अगर आप स्टे कर रहे हो तो एक छः महीने तक आप उधर स्टे कर सकते हो। इससे ओवर स्टे हो गया तो वो आपके कॉन्सिक्वेंसेज है, उसके बाद में कॉन्सिक्वेंसेज वहाँ की इमिग्रेशन क्या लेगी वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा, अगर ऐसा कुछ केस होता है तो। तो ये थी गाइस हमारी newzealand visa की हमारी पूरी अपडेट और गाइडलाइन। वीज़ा का रेशियो काफ़ी अच्छा चल रहा है। होपफुली मेरे चैनल पे आपको काफ़ी टाइम बाद में वीडियो मिली होगी इसके थ्रू। अब होप कि मैं आगे रेगुलर आता रहूँ और जो भी मेरे चैनल पे बिल्कुल न्यू है please say share subscribe my channel and please do hit the like button also and don't forget to press the bell icon button. Till then, thank you so much. Bye bye.